हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है। बच्चों, यदि आप UP-SI की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही स्पेशल होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। इनफैक्ट आप देखेंगे तो आपको भी लगेगा वाकई में ये वीडियो देखना मेरा सार्थक हो गया। बच्चों, अगर आप UP-SI के एग्ज़ाम में बैठ रहे हैं तो एक्चुअली मैं जो वीडियो बना रहा हूँ ना, मेरा यही मेन मोटिव है कि आपका बेस तैयार है। आप UP-SI की तैयारी कर रहे हैं तो आपका बेस तैयार है। आप UP-SI के एग्ज़ाम में बैठ रहे हैं बच्चों, ऐसा नहीं है कि हम आपको बेस लेके पढ़ाएँ कि यार इसका ए बेस है, इस चैप्टर का ए बेस है, ऐसा नहीं बच्चों, हम आपके एग्ज़ाम के ओरिएंटेड क्वेश्चंस ला रहे हैं। क्योंकि आपको पता होगा बच्चों, UP-SI के क्वेश्चंस का लेवल इतना आसान नहीं है जितना हम लोग समझते हैं। अदर एग्ज़ाम के अपेक्षा इसके एग्ज़ाम्स के क्वेश्चंस बहुत डिफ़िकल्ट होंगे, आसान नहीं होंगे। तो बच्चों, उस लेवल में क्वेश्चंस आपको आज ला रहे हैं। आज की क्लास में आपको ऐसे क्वेश्चन परोस रहे हैं जो क्वेश्चन आप देखेंगे और आपको लगेगा वाकई में हमें ऐसे क्वेश्चनों की नीड है, ऐसे क्वेश्चनों को पढ़ने की ज़रूरत है। तो प्यारे बच्चों, स्टार्ट करेंगे आज का वीडियो, लास्ट तक के सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिएगा। लेकिन एक प्रॉमिस करना होगा आप सभी को, आप जब भी मेरा क्वेश्चन देखिएगा, जैसे ही आपको क्वेश्चन मिलता है उस क्वेश्चन को पहले होल्ड करिएगा और उसे पढ़िएगा, उसे करिएगा। अगर बच्चों क्वेश्चन आप खुद से नहीं कर पा रहे हैं तो इसका मतलब है आपको हमारे वीडियोस को देखने की नीड है, ज़रूरत है। आप कमेंट करिएगा, आपके लिए बहुत सारे वीडियो जैसे प्रोवाइड करा देंगे जो आपके एस आई exam के ओरिएंटेड होंगे। लेकिन बच्चों, आपको थोड़ी सी हेल्प मेरी भी करनी होगी, वीडियोज़ को शेयर करना होगा। अगर मैं आपके लिए रात को 10 बजे आपके लिए वीडियो शूट कर रहा हूँ तो आपको इस बात को समझना पड़ेगा। शेयर करिएगा वीडियोज़, फिर देखिएगा बच्चों किस तरीके से एसआई के क्वेश्चंस लाते हैं। अगर आप लगातार बने रहेंगे तो हो सकते हैं कुछ क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में हमारे वीडियोज से ही फंस जाएं, जैसे क्वेश्चंस हम आपके लिए ला रहे हैं। तो बच्चों बिना देर के हुए चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ और आज का लेते हैं पहला क्वेश्चन UP-SI के लिए टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का। तो बच्चों जैसा कि आप सभी को स्क्रीन बोर्ड पे दिख रहा होगा, पहला क्वेश्चन है, एक चोर एक साइकिल चुराता है और 25 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से भागता है। उसके जाने के 12 मिनट बाद एक मोटरसाइकिल चालक उसका पीछा करता है। मोटरसाइकिल चालक की गति कितनी होनी चाहिए कि वह चोर के स्टेशन पहुंचने तक में उसे पकड़ ले, जो कि वहां से 20 किलोमीटर दूर है। तो बच्चों आपको देख के तो लग ही रहा होगा सवाल कि यार बड़ा आसान है, वाकई में आसान है, लेकिन आप एक बार करिए तो सही, उसके बाद सॉल्यूशन देखिएगा, नहीं आता है तो। लेकिन बच्चों चलो मैं सॉल्यूशन देता हूँ, आप वीडियो को रोक सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं। तो बच्चों देखो यहाँ पर फाइनली है क्या, एक चोर है, क्या है, एक चोर है और ये चोर जो है बच्चों साइकिल चुरा के भागता है और इसकी जो रफ्तार है, इस चोर की जो रफ्तार है बच्चों, इसकी स्पीड हमें दे रखा है 25 किलोमीटर पर आवर। एक चोर है जो कि 25 किलोमीटर प्रति घंटे की दर से बच्चों साइकिल चुरा के भागता है। उसके जाने के 12 मिनट बाद एक मोटरसाइकिल चालक उसका पीछा करता है, यानी इसी प्लेस से चला होगा, जिस प्लेस से वो साइकिल चोरी किया है उसी प्लेस से चला होगा। लेकिन बच्चों कब चला होगा, इसका जो भी समय लगा I don't know. इसके जाने के 12 मिनट बाद ए पर्सन यहाँ से चलता है। कितने मिनट बाद? 12 मिनट बाद। हमें ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं बनाना है, थोड़ा भी टेंशन मत लीजिएगा, सारे क्वेश्चंस के यूनिक सॉल्यूशंस होंगे बच्चों। तो ये 12 मिनट बाद छोड़ता है और आपको समझ में आ जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। बच्चों 12 मिनट बाद छोड़ता है और मोटरसाइकिल चालक उसका पीछा करता है। मोटरसाइकिल चालक की गति कितनी होनी चाहिए, यानी इसकी स्पीड अपने को नहीं पता है, इसकी स्पीड कितनी होनी चाहिए नहीं पता है, कितनी होनी चाहिए कि वह चोर को स्टेशन पहुंचने तक उसे पकड़ ले, जो कि वहां से 20 किलोमीटर दूरी है। बच्चों ये जो स्टेशन का डिस्टेंस है ना, यहाँ से 20 किलोमीटर है। कितना किलोमीटर है? 20 किलोमीटर। It means कहने का मतलब ये हुआ, जो चोर था वो चोर भी बच्चों 25 ही किलोमीटर चला है, 20 ही किलोमीटर चला है, क्योंकि 20 किलोमीटर पे ही तो पकड़ा जाता है, तो जितना चला है उतने पे ही पकड़ा जाएगा। बच्चों चोर भी 20 ही किलोमीटर चला है, लेकिन है क्या, चोर की स्पीड कितनी है? 25। तो बच्चों मैं कन्वर्ट नहीं कर रहा हूँ because ये किलोमीटर में और एक घंटे किलोमीटर प्रति घंटे में है, तो अपना आंसर घंटे में आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो टाइम अपना कितना आ गया, बीस पच्चीस, बीस बटे पच्चीस, और ये बच्चों अपना टाइम है। तो आप सभी को पता है काटेंगे पाँच चौका बीस, पचम पच्चीस, चार बटे पाँच आ जाएगा, एक घंटे आ गए। इसको मिनट में कन्वर्ट करेंगे बच्चों, साठ से गुणा करेंगे, बारह पंचे साठ होता है, बच्चों अड़तालीस, यानी बच्चों चोर को बीस किलोमीटर कवर करने में उसको लग रहा है फोर्टी एट मिनट। कितना टाइम लग रहा है? फोर्टी एट मिनट लग रहा है, ठीक। और बच्चों ये जो पर्सन है जिसकी साइकिल गुम हुई है, जिसकी साइकिल गुम हुई है, ये भी बच्चों उतना ही डिस्टेंस कवर कर रहा है। It means ये भी ट्वेंटी किलोमीटर कवर कर रहा है। इसकी चाल तो बताना ही है, लेकिन इसको जो टाइम लग रहा है बच्चों वो छत्तीस मिनट लग रहा है। क्यों? क्योंकि ये बारह मिनट बाद गया था, इसके जाने के बारह मिनट बाद इसका टोटल टाइम अड़तालीस मिनट लगा है। तो प्यारे बच्चों इसको जाने में वहाँ कितना टाइम लगा होगा, बारह मिनट घटा दो, छत्तीस मिनट लगा होगा। तो बच्चों छत्तीस मिनट को घंटे में कन्वर्ट करेंगे because ये किलोमीटर में है, इसको घंटे में कन्वर्ट कर लेंगे। कट करेंगे बच्चों, कट करेंगे छः चार का छत्तीस, छः दामा साठ, और कटेंगे दो तिहाई छः, दो दामा बीस, और दस का दस से गुणा हो जाएगा तो सौ बटे क्या आ जाएगा बच्चों, तीन आ जाएगा, सौ बटे तीन। और इस तरीके से हमारी जो स्पीड आ गई तैंतीस सही एक बटा तीन किलोमीटर पर आवर। तो बच्चों I hope कि क्वेश्चंस आपको क्लियर हो गया होगा कि इस क्वेश्चन को कैसे हमें सॉल्व करना था। बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व कर सकते थे। फाइनली हमने सबसे पहले टाइम निकाला, चोर का, और चोर के टाइम को निकालने के बाद हमें आदमी का टाइम पता हो गया और फिर बच्चों हमने इस क्वेश्चन को डिज़ाइन कर लिया, it means solve कर लिया। बच्चों अभी हम चलेंगे आज के दूसरे प्रश्न की तरफ, जो कि कुछ ऐसा ही है और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। तो बच्चों अभी दूसरा क्वेश्चन, जैसे अगर हम दूसरे क्वेश्चन की बात करें, आपको दिख रहा होगा बच्चों, तो स्क्रीन बोर्ड पे आपको एक क्वेश्चन दिख रहा होगा सेकंड नंबर। ये भी क्वेश्चन बच्चों बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। क्वेश्चन अपना ये है, एक कार चालक 38 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से गाड़ी चला रहा है, एक बस उससे 40 मीटर आगे है, 20 सेकंड पश्चात बस 60 मीटर पीछे हो गई, बस की चाल ज्ञात कीजिए। अब बच्चों अगर इस क्वेश्चन की बात करें ना, तो एक क्वेश्चन पहले आप लगाओ, इस क्वेश्चन को पहले आप सॉल्व करो, तो आपको पता चलेगा वाकई में क्वेश्चन में कितनी जान है, कितना दम है इसमें, हमें क्या करना चाहिए, क्या क्या नहीं करना चाहिए, वो बातें आप तभी जान पाएंगे। तो चलो बच्चों कोई नहीं, हम क्वेश्चन को समझाते हैं, आप लगाइएगा। एक कार चालक, प्यारे बच्चों एक कार चालक है, सबसे पहली बात एक कार चालक है, ठीक है। इसकी जो स्पीड हमें दे रखा है बच्चों, इसकी स्पीड हमें दे रखा है 38 किलोमीटर प्रति घंटे, 38 किलोमीटर पर आवर एक कार का स्पीड है, ठीक है। एक कार के 38 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से गाड़ी चला रहा है, एक बस उससे 40 मीटर आगे है। बच्चों एक यहाँ पर बस है, यहाँ पर एक बस है, ये बस इससे 40 मीटर आगे है, ये अपना कार था, ठीक है बच्चों। फाइनली हुआ क्या, 20 सेकंड हुए और 20 सेकंड बाद टाइम क्या हुआ, 20 सेकंड, 20 सेकंड की सीन जो हो गई वो कुछ अलग हो गई। कार बच्चों बस से आगे निकल गई, कार कहाँ निकल गई, बस से आगे निकल गई और बस को छोड़ दी कितना मीटर, 60 मीटर। अब बच्चों इस बस का भी तो चाल होगा, ऐसा तो है नहीं कि बस नहीं चल रही है, बस भी चल रही है और कार भी चल रही है। अब बस की चाल जैसे हमने मान लिया कि भाई इसकी चाल यक्स किलोमीटर पर आवर है, कितना है, यक्स किलोमीटर पर आवर। तो बच्चों दोनों का जो डिस्टेंस हो गया, यहाँ से यहाँ कार कितनी चली है, ये 20 सेकंड में 100 मीटर गई है, ओवरऑल कितनी गई है, 100 मीटर। तो बच्चों हम लोग का जो फार्मूला होता है, फार्मूला तो एक ही होता है भाई, डी बराबर एस टी। जो दूरी कवर कर रही टोटल कितना कवर कर रही है, 100 मीटर कवर कर रही है। बच्चों सेम डायरेक्शन में चाल क्या होता है, घट जाता है, बस भी इसी दिशा में जा रही है और कार भी इसी दिशा में जा रही है, तो हमने अड़तीस माइनस एक्स कर दिया, because distance हमारा मीटर में है, सो हमने कन्वर्ट करने के लिए मीटर पर सेकंड कर दिया। और बच्चों हमें क्या पता है, हमें इसका टाइम भी पता है कि इसने इसको 20 सेकंड में छोड़ दिया। यानी बच्चों क्वेश्चन बाय लैंग्वेज बहुत डिफिकल्ट लग रहा था, लेकिन है बहुत ही आसान, बस छोटा सा कैलकुलेशन जिसे हम लोग सॉल्व करेंगे। 20 से काटेंगे, 20 पंचे सौ, पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा। प्यारे बच्चों 18 यहाँ आ जाएगा और हमारा वैल्यू बचेगा अड़तीस माइनस एक्स, यक्स इधर आ जाएगा, यक्स बराबर thirty eight minus eighteen, it means बच्चों कितना आ गया, ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर ये बच्चों हम लोग का बस का स्पीड आ गया। आप देख रहे हैं कितने आसानी से इस क्वेश्चन को आपने सॉल्व कर लिया। और बच्चों ऐसे ही हमारे सारे क्वेश्चंस हो जाते हैं, बस हमें थोड़ा सा अच्छे से चीज़ें पता होनी चाहिए और फिर आप चीज़ों को बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। बच्चों ये वीडियो रात के दस बज रहे हैं, दस क्या साढ़े दस हो गए हैं, साढ़े दस बजे शूट कर रहा हूँ आप सभी के लिए। तो बच्चों अगर क्वेश्चंस का selection मेरा अच्छा लग रहा है तो आप ज़रूर बताइएगा कि सर क्वेश्चन का selection अच्छा था, और फिर हम आपके लिए आगे भी और भी अच्छे अच्छे वीडियोस लाएंगे, लेकिन वो आपके कमेंट्स के बाद। अगर आपके कमेंट्स आते हैं UP-SI के लिए तो हम वही वीडियोस प्रोवाइड करेंगे जो आपकी नीड है। और ये डन है, अगर आपने पूरी सीरीज़ को फॉलो कर लिया, जितने क्वेश्चंस हम ला रहे हैं, तो आप बहुत अच्छा कर जाएंगे। बच्चों तीसरा क्वेश्चन देखिए, टाइम एंड डिस्टेंस का। सारे क्वेश्चंस बच्चों एग्जाम ओरिएंटेड हैं, आपके एसआई लेवल के क्वेश्चंस हैं। अगर आते हैं एग्जाम में तो आपके कुछ ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे, और इस लेवल के क्वेश्चंस नहीं तैयार हैं बच्चों तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, बिना तैयार किए जैसा कर नहीं होगी। बच्चों दो व्यक्ति एक ही दिशा में यात्रा करना शुरू करते हैं, वे क्रमशः नौ किलोमीटर और पंद्रह किलोमीटर प्रतिदिन चलते हैं। छः दिन की यात्रा के पश्चात नौ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलने वाला व्यक्ति ने अपनी गति दोगुनी कर दी तथा दोनों ने अंततः एक ही साथ यात्रा पूरी की। अपने गंतव्य तक पहुंचने के लिए उनके द्वारा लिया गया समय क्या है? तो बच्चों इस क्वेश्चन को पहले आप लोग सॉल्व करो, उसके बाद आप मेरे क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखो। तो बच्चों देखो यहाँ पर दो व्यक्ति हैं, दोनों यात्रा शुरू करते हैं। एक व्यक्ति है अपना, ठीक है, इसका चाल जैसे बच्चों हमने मान लिया, माना क्या हमें दिया गया है नौ किलोमीटर प्रति घंटे। अब बच्चों दूसरा व्यक्ति है, इसका चाल जो हमें दिया गया है, इसका चाल हमें दिया गया है अठारह किलोमीटर प्रति, नहीं पंद्रह किलोमीटर प्रतिदिन, पंद्रह, नौ किलोमीटर और पंद्रह किलोमीटर प्रतिदिन चलते हैं। तो बच्चों पर डे का दिया गया है, किलोमीटर पर डे, ठीक है, ये पर डे का है, एक दिन का हिसाब है इनका नौ किलोमीटर और एक दिन का हिसाब है पंद्रह किलोमीटर। बच्चों छः दिन यात्रा के पश्चात, तो छः दिन में कितना चले होंगे? ये चले होंगे नौ किलोमीटर। भाई एक दिन में चलते हैं नौ किलोमीटर, तो छः दिन में बच्चों चौवन जाएंगे, एक दिन में पंद्रह जाएंगे तो नौ दिन में बच्चों, सॉरी छः दिन में नब्बे किलोमीटर जाएंगे, है ना बच्चों। तो ये जो दोनों लोग जो जा रहे हैं बच्चों, भी आगे सवाल नहीं पढ़ते हैं, एक आदमी की चाल नौ थी, एक की पंद्रह थी, दोनों लोग छः दिन चलते हैं तो छः दिन में इतना जाएंगे और ये छः दिन में इतना जाएंगे, क्योंकि दोनों बच्चों सेम स्थान पे जा रहे हैं। इनका जो स्थान है ना वो गंतव्य स्थान सेम है, यानी अगर ये दो सौ किलोमीटर जाएंगे तो ये भी दो सौ ही जाएंगे, it means दोनों का डिस्टेंस सेम है। तो हमें इनका एक ऐसा नंबर एलसीएम लेना चाहिए जो दोनों के लिए सेम हो जाए। तो हम बच्चों क्या करेंगे, नब्बे और चौवन का एलसीएम ले लेंगे।
क्या करेंगे, नब्बे और चौवन का एलसीएम ले लेंगे। तो हम सभी को पता है एलसीएम लेना, जैसे नौ दाम में नब्बे होता है और नौ छक चौवन होता है। बच्चों अगर हमने नौ ले लिया तो यहाँ से नौ कैंसिल हो जाएगा। अगर हमने यहाँ से दस ले लिया तो बच्चों इसका होता है दो तिहाई छः, दस में दो शामिल होता है, तीन बचेगा। अब गुणा करेंगे नौ त्रि सत्ताईस, दो सौ सत्तर, इसका एलसीएम कितना आ जाएगा बच्चों, दो सौ सत्तर। ये आप लोगों को पहले से भी आता होगा लाशा निकालना। तो ये जो कुल एलसीएम आएगा बच्चों, एक कुल दूरी होगी। ये दूरी इसके लिए भी होगी, इसके लिए भी होगी। भाई दोनों सेम डिस्टेंस कवर कर रहे हैं, है कि नहीं, दोनों सेम डिस्टेंस कवर कर रहे हैं तो दोनों के लिए दूरी हो गई। अब बच्चों बस हमें ये देखना है, यहाँ पर एक बात बोली गई है कि उस, उसके बाद क्या हुआ, नौ किलोमीटर प्रति घंटे, घंटे यहाँ लिखा है पर डे, जबकि पर डे का हिसाब दिया था कि गति से चलने वाला व्यक्ति, की गति से चलने वाला व्यक्ति अपनी गति दोगुनी कर दे तो अंततः दोनों एक साथ पूरी यात्रा करते हैं। बच्चों जिसकी नाइन स्पीड है, नाइन किलोमीटर पर आवर, ये अपनी स्पीड कितनी कर देगा, इसकी स्पीड हो जाएगी eighteen kilometre per hour per day, ठीक है, और डे ही रहेगा बच्चों पर डे। तो ये यात्रा कितने दिन में कंप्लीट कर पाएगा? तो बच्चों आप जरूरी नहीं इसका आप डबल करो, इस पे भी आप दूरी निकाल सकते हो, इस पे भी आप दिन निकाल सकते हो, because दोनों का दिन सेम लगेगा। तो सवाल एटलीस्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है, कंप्लीटली हो चुका है। अगर मैं पंद्रह पे निकालता तो नाइनटीन तो चल चुका था बच्चों, बता बचा कितना, एक सौ अस्सी किलोमीटर। एक सौ अस्सी किलोमीटर अगर पर डे हम पंद्रह चलेंगे तो हमें कितना दिन लगेगा, ट्वेल्व डेज़ लगेगा। ट्वेल्व डेज़ बच्चों यहाँ और छः दिन पहले लगा था, तो टोटल डेज़ कितना लग गया, एटीन। ये हमारा आंसर है। अगर आप इस पर निकालोगे इस पर भी आंसर आ जाएगा। इस पर क्या था बच्चों, दो सौ सत्तर में आप चौवन चल चुके थे, तो कितना दूरी आपका बचा है, छः बचा है और यहाँ दो सौ सोलह बचा है। दो सौ सोलह में अठारह से भाग करेंगे, अठारह का नाम अठारह, अठारह दूना छत्तीस, तो बारह और छः दिन पहले बच्चों, तो बारह प्लस छः अठारह यहाँ भी आ जाएगा। मतलब दोनों तरीक़ों से आ जाएगा, ऐसा नहीं कि सिर्फ पहले से ही हमारा आंसर आएगा। पहला भी ट्राई कर सकते हैं, दूसरा भी ट्राई कर सकते हैं, दोनों से हमारे सेम आंसर आ जाएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। I hope कि बच्चों क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। और भी क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। अभी हमारे दो क्वेश्चन हो गए, तीन क्वेश्चन हो गए, और भी क्वेश्चंस बच्चों हम लोग कुछ देख लेते हैं। तो बच्चों अभी चलेंगे अगले क्वेश्चन पे, जो कि बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बच्चों, जैसे अगला प्रश्न है बच्चों, दो साइकिल सवार 20 किलोमीटर की दूरी ए नामक स्थान के लिए चलते हैं। एक सवार 10 किलोमीटर की नियमित गति से चलता है, एक सवार, ठीक है, उसकी स्पीड क्या है, 10 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है। और बच्चों दिया है एक व्यक्ति ए स्थान पर पहुंचकर वापस लौटते हुए वह धीमी गति वाले सवार से ए से ठीक आधी दूरी पर मिलता है, तेज गति वाले साइकिल सवार की चाल क्या होगी। अब बच्चों ये हमारा क्वेश्चन है।
तो देखो इस क्वेश्चन को हम लोग कितने आसान तरीके से अभी सॉल्व करेंगे। बच्चों पहले सवाल का मतलब समझो। यहाँ पर हमें एक व्यक्ति की चाल दी गई है, ठीक है, और दूसरे की पूछी गई है। तो बच्चों हमसे तेज़ गति वाले का पूछा गया तो जाहिर सी बात है हमें धीमी गति वाले का दिया गया। अब बच्चों है क्या, एक स्थान है, ठीक है, यहाँ से दो व्यक्ति चलते हैं और ये एक स्थान है। एक व्यक्ति चल के जो तेज़ गति वाला है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी दिया गया है हमें सवाल में 20 किलोमीटर। कितना दिया गया है, 20 किलोमीटर। तो एक व्यक्ति बच्चों यहाँ से चल के यहाँ पहुँच भी गया, यानी 20 किलोमीटर पूरा कवर कर लिया, और फिर यहाँ से लौटता है, यहाँ 10 किलोमीटर और आता है, क्योंकि एक व्यक्ति अभी जो धीमी गति वाला वो जा ही रहा है। एक तो लौट आया, यहाँ से पहुँच के लौटा है, और दूसरा भी जा ही रहा है बच्चों। तो जाते जाते वो लोग यहाँ आधी दूरी पे मिल जाते हैं, यानी ये व्यक्ति सिर्फ 10 ही चला है और ये बच्चों 20 गया भी है और तीस दस आ, बीस गया भी है और 10 आ भी गया है, यानी कहने का मतलब वो 30 चल लिया। ये पहुँच के ये लौटा हुआ है तो यहाँ 10 पे, और ये बच्चों भी जा ही रहा है। तो प्यारे बच्चों देखो यहाँ डिस्टेंस का रेशियो बन जा रहा है, जो एक तो धीमी गति है और एक बच्चों तेज़ गति है, है ना। तो जो धीमी गति वाला है वो सिर्फ 10 ही किलोमीटर चल पा रहा है, जो तेज़ वाला है बच्चों 30 चल पा रहा है। तो क्योंकि वो 20 गया, 10 और भी रिटर्न हो गया। <coughs> तो बच्चों इनका जो डिस्टेंस का रेशियो बना वन इस टू थ्री बना। जो डिस्टेंस का रेशियो होता है वही स्पीड का होता है। अब बच्चों धीमी गति का स्पीड हमें कितना दिया है, 10, यानी एक का वैल्यू हमें दिया है 10 किलोमीटर पर आवर। तो 3 का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, 30 किलोमीटर पर आवर। बच्चों आंसर हो गया। बच्चों इतने डिफ़िकल्ट लैंग्वेज में जब क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में आएंगे और इतने इजी सॉल्यूशंस जब हम दे लेंगे तो कितना आसान होगा, कितना बढ़िया होगा हम लोग के लिए। बच्चों यही तरीका है, यही बेस्ट तरीका है, यही बेस्ट मेथड है। हमें चीज़ें पता होनी चाहिए, बस हम बेहतर करेंगे और बेहतर करके आना भी तो है बच्चों। एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है, क्या हमेशा सिर्फ पढ़ते ही रहना है। अब हम लोग एसआई का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि हमारी ईद जो है अब वो लास्ट पे है, फाइनल स्टेज है हम लोग का। अब हमें कोशिश करना है कि ये मौका दोबारा हमारे हाथों से नहीं जाना चाहिए। इस मौके का भरपूर फ़ायदा उठाना है और एग्ज़ाम को क्रैक करना है हर हाल में, कुछ भी हो जाए लेकिन ये एग्ज़ाम हमारा छूटना नहीं चाहिए, इसको हम क्रैक करके ही रहेंगे। चलते हैं बच्चों अगले सवाल पे। आज का एक लास्ट क्वेश्चन लेते हैं और फिर आप बताइएगा कि जो क्वेश्चन का सिलेक्शन था मेरे थ्रू, एक कैसे क्वेश्चंस थे, कैसे लगे आपको, कैसे नहीं लगे, अपना फीडबैक ओपिनियन ज़रूर दीजिएगा बच्चों। फिर उसी अकॉर्डिंग मैं क्वेश्चंस आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन एस आई के लिए लाता रहूँगा, लेकिन हमें इसका फीडबैक ज़रूरी है, हमारे लिए भी ज़रूरी है, और आप जब इसका फीडबैक देंगे तो हम और भी बेहतर कर पाएंगे।
और भी हमारा मोटिवेशन बढ़ेगा और भी हम बेहतर बेहतर क्वेश्चन ला पाएंगे। देखो बच्चों, अगला सवाल है, एक कार चालक आगरा से मथुरा के लिए चलता है, ठीक उसी समय दूसरा कार चालक मथुरा से आगरा के लिए चलता है। आगरा से मथुरा की दूरी 60 किलोमीटर है। यदि पहला कार चालक 45 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल चलता है तो दूसरा कार चालक किस दिशा, किस गति से चले कि वह प्रथम कार, कार चालक से आगरा से 20 किलोमीटर दूरी पर मिले। अब बच्चों पहले इस सवाल को आप लोग लगा लीजिए, नहीं आता है तो मैं आपको सॉल्यूशन दे ही रहा हूँ, आप मेरा वीडियो देखिएगा। तो बच्चों देखते हैं इस सवाल को कैसे सॉल्व करेंगे। एक कार चालक आगरा से मथुरा के लिए चलता है, ठीक उसी समय दूसरा कार चालक, जैसे बच्चों यहाँ पर दो प्लेस हैं, एक अपना आगरा है और एक अपना मथुरा है, ठीक है। इनके बीच का हमें डिस्टेंस भी दिया गया है कि इनके बीच का जो डिस्टेंस है बच्चों साठ किलोमीटर है, ऐसा हमें सवाल में बोला गया है। और एक का हमें चाल दिया गया बच्चों 45 किलोमीटर पर आवर, दूसरे का बच्चों हमसे स्पीड पूछा गया है, ठीक। और कहता है एक कार चालक जिसकी चाल 45 किलोमीटर प्रति घंटे है, दूसरा कार चालक किस गति से चले। एक बच्चों यहाँ पर ये भी बोला गया था आगरा से जाएगा मथुरा और एक मथुरा से आगरा आएगा, और सेम टाइम पे ए उसी समय पे दूसरा कार चालक मथुरा से आगरा के लिए चलता है, तो सेम टाइम पे चलेंगे। अब बच्चों आगरा से मथुरा दूरी साठ दिया ही गया है। अब कह रहा है दूसरा कार चालक किस गति से चले कि प्रथम कार चालक से आगरा से 20 किलोमीटर दूरी पे मिले। यानी बच्चों प्रथम कार चालक यहाँ से चला और सिर्फ 20 ही किलोमीटर चला था, कितना, सिर्फ 20 ही किलोमीटर चला था कि यहाँ पर बच्चों जो दूसरा वाला मथुरा से चला था गाड़ी, ये गाड़ी यहाँ पर आके इससे मिल जाती है। मतलब जो दूसरा चालक है बच्चों उसकी स्पीड इतनी होती है कि आगरा से 20 किलोमीटर दूरी पे मिल जाता है। It means बच्चों ये सिर्फ 20 किलोमीटर चला और ये जो चला बच्चों कितना चला, ये चला बच्चों 40 किलोमीटर। ये कितना चला, 40। बच्चों दोनों सेम टाइम पे छूटे हैं, यानी ये इनसे कम्प्लीटली आधा चला है। अगर ये आधा चला है और उतने ही समय में डबल दूरी कवर कर रहा है तो इसकी स्पीड भी तो क्या होगी, इससे इससे डबल होगी, यानी इसकी स्पीड होगी 90 किलोमीटर पर आवर। ये आपका आंसर हो गया इस सवाल का। लेकिन अगर सॉल्व करना है बच्चों तो आप ऐसे भी कह सकते हैं सर डिस्टेंस हमारा 20 इंटू चालीस है, यानी एक अनुपात है दो का अनुपात है डिस्टेंस का, और स्पीड का भी रेशियो वही होता है जो डिस्टेंस का होता है। तो बच्चों एक का चाल तो हमें 45 दिया है, क्योंकि 20 वाला जो 20 कवर कर रहा है दूरी उसका तो चाल हमें कितना दिया है, 45 दिया है। अगर एक का वैल्यू 45 है तो दो का वैल्यू क्या होगा, 90 किलोमीटर पर आवर। ये बच्चों इसका सॉल्यूशन और कॉमन सेंस है कि भाई अगर आप जो है पैंतालीस बीस किलोमीटर कवर कर रहे हो 45 घंटे के हिसाब से, 45 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से, उसका जस्ट डबल दूरी अगर दूसरा कवर कर रहा है उतने ही समय में, तो इसका मतलब है उसकी स्पीड इनसे डबल रही होगी। तो बच्चों ये हमारे क्वेश्चंस हो गए।
प्यारे बच्चों, वीडियो बहुत लेंदी ना जाए, हमारा मोटिव ये भी होता है और इसीलिए हम सारे क्वेश्चंस आपको कम टाइम में कराने की कोशिश करते हैं। बच्चों, आज का वीडियो कैसा लगा? UP-SI के जो क्वेश्चंस हमने सेलेक्ट किए थे आपके एग्ज़ाम के लिए, टाइम एंड डिस्टेंस से कैसे लगे बच्चों? ज़्यादा क्वेश्चन मैं नहीं करा पाया, पहला वीडियो है UP-SI के लिए जिसमें हम क्वेश्चंस लाए हैं आपके लिए। अगर बेहतरीन लगे हैं आप कमेंट्स करेंगे तो आपको इससे भी बेहतर से बेहतर वीडियोस मिलते रहेंगे। लेकिन बच्चों, अगर आपको अच्छे नहीं लगते हैं तो आप वो भी बता सकते हैं, सर क्वेश्चन का selection नहीं सही है। आप आज़ाद हैं, आप जैसा भी कमेंट करेंगे सबका welcome है बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है हमें। आपके कमेंट से हम सीखेंगे और हम आपको बेहतर से बेहतर चीज़ें प्रोवाइड करा पाएंगे। तो जैसा भी आपको लगता है आप अपना फीडबैक दीजिएगा, आपको झूठा नहीं बोलना है, सच्चा बन के रहना है और सच्चे कमेंट्स करने हैं। तो ठीक है बच्चों, बस आज के लिए इतना ही। आप सभी बच्चे सफल हों, लाइफ में अच्छा करें। बच्चों थोड़ा सा शेयर कर दिया करो वीडियो, जिससे कि हमारा भी अच्छा हो जाए, और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दिया करो बच्चों। तो ठीक है बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much. जय हिंद।